पूरे हुने पर इंडिया गेड पर पांच घंटे का मेगा शो हुआ मेगा शो के आखिर में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने सरकार की दो साल की उपलब्धियां गिनाई और कहा कि पिछली दो साल से देश में विकासवाद और विरोधवाद का दौर जारी है मोधी सरकार के दो साल पूरे होने पर इंडिया गेड पर हुए जश्ट्न में अमिताब बच्चन समेट शामिल हुए बॉलिवुड के कई सितारे अमिताब बच्चन और रवीना टंदन ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान पर बात की तो अब इनेत्री विद्या बालन ने स्वच्चता अभियान पर अपना अनुभव सांचा किया सरकार की जरा मुस्कुरादो सीरीज के तहट मेगा शो में कई सांस्कृतिक कारिकरम भी हुए दिली में बिजली पानी के मुद्धे पर विरोध के लिए कॉंग्रेस उपाध्यक्ष राहूल गांधी को मशाल जुलूस की इजासत नहीं मिली दिली पुलिस से मर्शाल जुलूस की इजाज़त नहीं मिलने पर कॉंग्रिस की कारिकरताओं ने टॉर्च लेकर राजगाट से लेकर दिली सची वाले तक मार्च निकाला यूपी बीजेपी की 510 कमिटी आज महोबा का दौरा करेगी महोबा खनन हाथ से में मजदूरों की मौत की मामने में केशव प्रसाद मौर्य ने इस कमेटी का गठन किया है 510 कमिटी में करंच सिंग पटेल, सांसद भानुपरताब वर्मा, देवेंदर सिंग भुले, सांसद पुषपेंदर चंदेल और पूर्च सांसद गंगा चरण राजपूत शामिल है पुत्राखन के टिहरीज दिले में बादल फटे से कई गाउं में सेक्डों घर शतिगरस्त हो गए और एक व्यक्ती की मौत हो गई सडकों को भारी नुपसान होने से कई जगह ट्राफिक बंद हो गया और चारधाम की यात्रा प्रभावित हुई है इधर देहरादून में तुफानी हवाओं के चलते कई पेड उखड गए वही रुद्रपयाग और चमोली में लगभग कल मूसाधार बारिश होई जबकी श्रीनगर में आंधी तुफान से जन जीवन अस्त्वियस्त हो गया रुद्रपयाग में पिछले एक हफ़ते से शाम को लगातार वारिश हो रही है जिसके चलते के दाना की यात्रा पर रोक लगा दी गए है आजुतर प्रदेश में बरेली और मुरादबाद की बीच टेलको ट्रेन का ट्राइल होगा ट्राइल असी से 115 किलो मेटर प्रतिघंटे की स्पीड में किया जाएगा इस रूट पर दो हफ़ते के ट्राइल के बाद मतुरा और पलवल की बीच 180 किलो मेटर प्रतिघंटे की स्पीड से ट्राइल होगा पाकिस्तान अमेरिका से F-16 लडाकू विमान खरीद पाने में नाकाम हो गया है एक मीडिया रिपोर्ट के मताबिक दोनों देशों के बीच पैसे के लेंदेन का मसला सुलज ना पाने के कारण पाकिस्तान 70 करोड डॉलर का ये सौदा पूरा नहीं कर पाया इस तौदे की खरीद पर मुहर लगाने की आखरी तारीक 24 मैं थी कॉंगर्स के वरिष्ट नेता और पूर्फ केंद्रिय मंत्री भी नरायन सामी पुडुचेरी के नए मुख्य मंत्री होंगे नरायन सामी को सर्वसमती से विधायक दल का नेता चुन लिया गया कॉंगर्स के केंद्रिय परिवेक्ष को दिली की पूर्फ मुख्य मंत्री शीला दिक्षित और महा सचिव मुकुल वासनिक ने नव निर्वाचित विधायकों के साथ विचार विमर्ष कर इस पैसले की घोशना थी जून महीने में इसरो एक सिंगल मिशन के तहत रिकॉर्ड 22 सैटलाइट लॉंच करेगा इसरो चेर्मेन किरन कुमार ने ये जानकारी देते हुए बताया कि इनमें से तीन भारती होंगे और बाकी 19 वियावसाइक होंगे इसके पहले साल 2008 में इसरो ने सिंगल मिशन के तहत 10 सैटलाइट लॉंच किये थे जमु किश्मीर की मुक्य मंत्री महबूबा मुफ्ती ने राज्य में सैनिक कॉलिनी बनाए जाने के लिए फिलहाल जगह मिलने से इंकार किया है विधान सभा में बोलते हुए महबूबा मुफ्ती ने साफ किया कि मौजूदा सरकार ने राज्य में सैनिक कॉलिनी बनाने के लिए जगह तलाशने क्या देश दिये थे लेकिन कॉलिनी के लिए अब तक जगह नहीं मिली है विशाकर पजना में तेज रफ्तार कार में एक युवक को कुचल दिया है घतना बीती रात की हादसे में युवक की मौत हो गई है इस मामले में नेवी के तीन जवानों को गिरफ्तार किया गया दिलिकेंट इलाके में बीती रात आर्मी बेस अस्पताल के पास सडख हादसा हो गया जहां एक तेज रफ्तार ट्रक ने एक कार को टककर मार दी कार में दमपती और दो बच्चे सवार थे टककर के बाद ट्रक कार को काफी दूर तक घर सीथते हुए ले गई हालकि राहत की बात रही कि किसी भी कार सवार को चोट नहीं आये लेकिन ट्रक ड्राइवर बुरी तरह जखनी हो गया दिलि में हिट अन ब्रन केस का मामला सामने आया घतना दिली गेट के शहीदी पार के लाके की है जहां एक तेज रफ्तार कार ने स्पोर्स बाइक को जोड़दार तकर मांदी तकर में दो बाइक सवार घाल हो गए जबकि अक्सिडेंट के बाद कार ड्राइवर मौके से फरार हो गया घालों का LNJP अस्पताल में इलाज जारी है बीती रात होई बारिश ने दिली वालों को गर्मी से कुछ हद तक ने जार दिला दी रात करीब सारी 9 वजे आनधी और बारिश की वज़े से तापमान में गिरावर दर्च की गई दिली में कल दिन का तापमान 42 डिग्री सेल्सियस दर्च किया गया मौसम विभा के मताबिक आज भी बारिश की संभावना है आज दिली का तापमान 49 डिग्री सेल्सियस के आसपास रह सकता है कल CBSC के दस्वी के नतीजों का एलान कर दिया गया इस बार कुल 96.2 एक फीसिदी चात्र एक्जाम में पास हुए एक बार फिर लड़कियों से लड़कों के मुकाबले बाजी मारी इस बार 96.2 थे 36 फीसिदी लड़किया और 95.1 एक एक लड़के पास हुए दिली में प्राइवेट स्कूलों का दस्वी का पासिंग पसेंटेज सरकारी स्कूलों से ज्याद रहा प्राइवेट स्कूलों के 95.4 थे 36 फीसिदी पच्चे पैस हुए राज के शिक्षक संग ने कल जंतर मंतर पर दिली के शिक्षा मंत्री मनीश से सौधिया के खिलाफ प्रदेशिन किया शिक्षिकों की मांग है कि बर्खास्ट और निलंबित किये गए टीचर्स को बहाल करवाय जाए और चक निरीक्षन के दौरान मनीश सोधिया ने तीन शिक्षिकों को बर्खास्ट किया और शिक्षिकों को निलंबित भी कर दिया था दिली विधान सभा की डिप्टी चेर्मेन वंधना कुमारी ने इस्तीफा दे दिया है निगम उप्चुनाफ में हार की नैतिक जमदारी लेते हुए वंधना कुमारी ने इस्तीफा दिया है वंधना कुमारी ने पाटी में फूट की खबरों की को भी खंडन किया है दिली पुलिसे सार्वजनिक जगों पर धुम्रपान करने वालों के खिलाफ अभियान चलाने का एलान किया है को दिली पुलिस स्पेशल कमिशनर पी कामराज ने कारेप्रम के दौरान बताया कि अब सारवजनिक जगों पर धुम्रपान करने वालोंसे 200 रुपए जुर्माना वसूला जाए। दिली में सारवजनिक जगों पर धुम्रपान करने पर प्रतिबंध होगा। मुंबई के पास डोबी वली में फैक्टरी धमागे मुमने वालों की संख्या बढ़कर 12 हो गई है इस बीच रेस्क्य ओपरेशन खत्म कर दिया गया है पुलिस पहले ही कंपनी के मालिक के खिलाफ और गैर इरादितन हत्या का मामला दर्ज करा चुकी है इस दौरान एक्सपर्ट की मदद से ये पता लगाया जा रहा है कि धमापी क्यासी वज़्य क्या थी बीजीपी ने मुंबई में नमो टी स्टॉल स्कीम को लेकर सफाई दी है बीजीपी नेताशी शेलार का कहना है कि नमो स्टॉल बीजीपी की योजना नहीं है उन्होंने कहा कि ये बीजीपी पाश्ट प्रकाश गंगा धरे का निजी कॉंसेप्ट है गौरत अलब है कि बीजीपी पाश्ट ने रोजगार स्विजन के लिए मुंबई में नमो टी स्टॉल लगाने का प्रस्टाप दिया है मुंबई पुलिस का डेली बुलिटन एक जून से डिजिटल हो जाएगा इसे के साथ रोजाना बुलिटन प्रिंट करने की सौ साल की परंपरा का अंत हो जाएगा मुंबई पुलिस की तरफ से रोजाना डेली बुलिटन प्रिंट किया जाता है जिसे मुंबाई के सभी 93 पुलिस थानों में पहुंच आए जाता है बुलिटिन में आला अफसरों के आदेश, पेशल इंस्ट्रक्शन्स तबादले अवॉर्ड आदी से जुड़ी जानकारी होती है मुंबाई के गणेश की पर्मिशन के लिए अब अलग-अलग दफ्टरों के चकर नहीं लगाने पड़ेंगे चारेटी कमिशनर शशिकान सालवे ने गणेश फेस्टिवल और्गनाईजर्स और महाराश्र गणेश उत्सव महसंग को भरोसा दिया है की गणेश उत्सव के लिए इस बार अनलाइन पर्मिशन की व्यवस्ता होगी मुंबाई हाई कोर्ट का नाम बदल कर अब मुंबाई हाई कोर्ट किया जाएगा कानूर और न्याय मंत्री डीवी सदानंद गौडा ने भरोसा दिया है कि अगले चार महीनों के दौरान मुंबाई की सड़कों पर साइकलिंग का क्रेज देखने को मिला जहां साइकल सवारों ने पूरी रात मुंबाई में 105 किलोमेटर की रेस लगाई रेस की शुरुवात मुंबाई के बांदरा कूला कॉला कॉम्पलेक्स से हुई थी रेस में बुजर्गों के साथ साथ कॉलिज की स्टूडन्स ने भी बढ़ चड़ कर हिस्ता लिया माराश्रु के कॉलापूर में एक नव विवाहता ने जहर पी कर जान दे दी भागिश्री नाम की महिलाने कुछ महिने पहले ही सुरेश नाम के ग्युवक के साथ प्रेम विवा किया था लेकिन उसे घरवाले इस शारी से कुछ नहीं थे आरोप है कि वो भागिश्री पर दबाव डाल रहे थे कि वो अपने पती को छोड़ कर घर लोट आए इसी बाद से तंग आकर उसके जहर पी लिया और इलाज के दौरान इसकी मौत हो गए नागपूर के ओडिनन्स फैक्टरी लाके के दुरगा देवी मंदर में चोरों ने दान पेटी लूट लिया और मंदर के पुजारी की हत्या कर दी बदमाशों में पुजारी के बेटे पर भी जानलेवा हमला किया पुलिस के मताबिक चोर रात में मंदर में घुसे और दान पेटी में रखी रकम चुरा ली पुलिस ने चोरों की पहचान कर लिया और उनकी तलाश में जुट गई है माराश्र के राइगड में लोगों ने रास्ता रोक कर अपनी मांगों के समर्थर में प्रदर्शन किया जिसके चलते वाहनों की आवजाही घंटों तक बंद रही दरसल दिगी पोर्ट की वज़े से रास्ते सिभारी वाहनों की आवजाही लगी रहती है और इसके चलते रास्ते की हालत काफी खराब हो गई है रास्ते की मरम्मत की जिम्मदारी दिगी पोर्ट की ही है लेकिन मरम्मत नहीं किये जाने से लोगों में काफी नरास्ती है बसर के जगदरपूर में 10 महलाव समेथ 40 नक्सलियों ने जिला कलेक्टर और SP के सामने सरेंडर कर दिया कलेक्टर अमित कटारिया और SP आरेंदाश ने सांजहा प्रसकॉंसेंस में इसकी जानकारी दी सरेंडर करने वालों को 10-10 हजार के चेंक भी दिये गर असमके कांजी रंगा नाशन पाक में एक शिकारी ने एक गेंडे को मार गिराया इसकी खबर मिलते ही वनविभाग की टीम हरकत में आ गई और एक शिकारी को मार गिराया जबकि दूसरा भागने में काम्याब हो गया पाक में इस साल चार शिकारी मारे जा चुके हैं और 23 गिरफतार हुए है जमू में यूथ कॉंगर्स की कारेकरताओं ने केंदर सरकार के खिलाफ प्रदेशन किया और मोदी के दो साल की कारेकर को पूरी तरहाना काम बताया कारेकरताओं ने सरकार के रिपोर्ट कार्ट का पुतला फूका MP के शिफपुरी की मीट मार्किट चेत्र में सीवर लाइन के सफाई करने उतरे दो कर्मचारियों की दम घुतने से मौत हो गई सूचना मिलने के एक घंटे बाद पुलिस मौके पर पहुँची लेकिन किसी ने चेंबर में उतरने की हिम्मत नहीं दिखाई क्रिकिट को सट्टा बताने वाले हिमाचल के सीएम विर्भद्र के बयान की BCCI अध्यक्ष अनुराग ठाको ने आलोचना की है अनुराग ठाको ने कहा कि मुके मंत्री को अपने बयान पर माफी मागने चाहिए किरन बेदी आज पुटुचेरी की उप राज्य पाल के तौर पर शपत लेंगी जहां स्थानिय लोगों ने इसका जबरदा स्वागत किया तूर में शामिल लोगों ने पुझ के लोगों से विभिन मुद्धों पर चर्चा की इन चात्रों ने आर्मी ओडिटोरियम में अपनी बनाई हुई विभिन चीजे भी प्रदश्चित की जिनके लिए इन्हें पुरिस्कार भी दिया गया माशल के जंगलों में आग लगने की घटनाव पर नियंतरन पाने के लिए हिमालियन फॉरेस्ट रिसर्च इंसिट्यूट वन विभाग की मदद करेगा इन्सिट्यूट की मताबिक ये हिमालेक शेत्र में ग्लोबल वामिंग और पर्यवरंट से जुड़ा एहम मुद्दा है यूपी के सुन्तार्ग पुर में बाजार से बाइक पर घर लौट रहे एक शक्स को बदमाश ने गोली मादी तीन बदमाश बाइक पर सवार होकर आए और पीछे से गोली चलाए घायल को जिलास्पताल ले जाए गया जहां नाजुक हालत को देखते हुए उससे ट्रॉमा सेंटर लगनव रफर कर दिया गया उजेन महाकुम से हरेद्वार जा रहे जूना अखाड़ा के महंत बाबा गोल्डन पुरीश अनिवाल को आगरा एससपी के पास पहुँचे और अपनी सुरक्षक हिमान की इस दौरान बाबा ने करीब 11 किलो सोने के आप भूशन पहन रखे थे यूपी की 13 विधान सभा परिशद सीटों के लिए चुनाव होने की संभावना बढ़ गई है दरसल बीजेपी ने विधान परिशद चुनाव में अपने दो उमीदवार उताने का मन बनाया है ऐसे में 13 सीटों के लिए 14 उमीदवार में दान बे होंगे विधान परिशद की 13 सीटों के लिए अब तक समाजवादी पाठी ने 8 और ब्येसपी ने 3 उमीदवार उतारे हैं यूपी में अमिलसी की एक सीट पर जीत दर्च करने के लिए 29 विधायकों का समर्थन चाहिए जबकि बीजेपी के पास सर्फ 41 विधायक हैं मुखे मंद्वी अखिलेश यादव ने शनिवार को कौशामबी को कई विकास योजनाओ की सौगा दी उन्होंने एक अरब रुपए से ज्यादा की 31 विकास पर योजनाओ का शला न्यास किया कौशामबी में अखिलेश ने कहा कि सूबी की सरकार ने आमजनता के लिए काम किया है और विपक्ष सिर्फ कानून व्यवस्था पर सवाल खड़ा कर रहा है अखिलेश यादव की कारेकरों में सेक्डू आशा बहुओ और आंगरमारी कारेकरताओं ने जमकर हंगामा किया ये लोग सीम का काफला रोक कर गारी के सामने लेग गए नाराज महिलाओं ने सीम की गाड़ी पर गमले फेगे और होडिंग्स को पाड़ कर तोड़ फोड़ की उन्हें हटाने के लिए पुलिस को धका मुकी करनी पड़ी आशा बहुए नौकरी को पर्मिनेंट करने और वेतन बढ़ोतरी की मांग कर रही थी यूपी बीजीपी अध्यक्ष केश्य प्रिसाद मौरय ने अवैद खनन को लेकर राजसरकार को आड़े हाथ लिया है उन्होंने कहा कि महोबा में अवैद खनन माफिया के चलते लूट मची हुई है महोबा में खदार में हुए विस्पोर्ट पर कहा कि इसका पट्टा दो साल पहले ही खत्म हो गया था बावजूद इसके खननन लगातार चल रहा है घुरकपुर में पुलिस और समाजवादी पाजी के कारिकरताओं के बीच जम कर जड़ब हुई समाजवादी पाजी के कारिकरता केंडरी मंत्री स्मृती इरानी का पुतला फूक रहे थे इसी दोरान हंगामा हो गया फुलिस और स्पी कारिकरता भिड़ गए स्पी कारिकरताओं का कहना है कि जब से केंडर में मोदी के सरकार बनी है तब से केंडरी यूनिवर्सिटी में चात्रों को परिशान किया जा रहा है बदाईयों में किस्तानों को मिली मुआफज़ राशी में बड़ा गोटाला सामने आया है दरसल मुआफज़े के 151 गायब कर दे गए हैं इस तरह से 28 चेक से लगभग 14 लाक रुपया का गबन किया जबकि अभी भी गायब 123 चेक का कोई अतापता नहीं है पूरे गोटाले में तैसील स्टाफ और बैंक प्रबंधन की मिली भगत की बात सामने आ रही है गाजियबाद में मसूरी के डासना इलाके में दो मासूम बच्चों ने तालाब के पास पड़े बारूद में आग लगा दी जिससे बारूद में जोरदार धमाका हो गया धमाके में दोनों बच्चे गंभी रूप से घाल हो गए धमाके की जगह पर बड़ा संगंधा बन गया इस धमाके की गूंच दो किलो मीटर तक सनाई दी पुलिस मामने के जाच कर रही है कि धमाके के पीछे कोई बड़ी साजिश तो नहीं है उतर प्रदेश के बिजनौर में स्पी आवास पर कोब्रा के निकलने से हड़कम पच गया स्पी आवास पर तैनाथ पुलिस वालों को तस्वीरों में नजर आ रहे इस कोब्रा सापने खूप छकाया सिपाहियों ने इसकी सूचना वनविभाग को दी लेकिन वनविभाग की टीम नहीं पहुँची जिसके बाद सुरक्षा कर्मियों ने घंटों मश्रकत के बाद इस कोब्रा को काबू किया यूपी के बहराइच में नावालिक लड़की की रेप के बाद हत्या कर दी गई मामला यहां के नानपारा इलाके के मागी गाउ का है जहां रात में घर से माहर निकली लड़की जब वापस नहीं आई तो घरवाले बेचैन हो गए रात भर जोरी को ढूंडा गया लेकिन उसका कोई अतापता नहीं था सुबह पता चला की लड़की का शफ गाउं से दो किलोमेटर दूर जारी में पेर से बंदा हुआ है मौके पर पहुंचे एस पी ने जाच के लिए टीम कठित कर दी है सोशल मीरिया पर पंदित जवाहला नहरू की तारीफ करने पर ट्रांसफर किये जाने वाले बढ़वानी के कलेक्टर अजे गंगवार के समर्थर में कॉंगर्स खुल कर सामने आ गई है विवा कॉंगर्स ने प्रदेश के मुख्य सचिप को खतलिक कर कलेक्टर के किलाव की गई कारिवाई को गलत और ओची राजनीती बताया है बीजीपी के विकास पर्फ के जवाब में कॉंगर्स ने सरकार की नाकामिया गिनाने के लिए अपने नेता उतारे है इसी सलसिले में कॉंगर्स नेता और अभिनेता राजबबर ने भोपाल में प्रेस कॉंफरेंस करके इंद्रिस सरकार को आड़े हाथ हो लिया प्रश्टा चार जूटावे ग्यापन, महंगाई जैसे मुद्दों को हत्यार बनाकर सरकार पर निशान असा था प्रतलाम में आंगनवारी के 12 बच्चे अचानक बिमार पड़ गए आंगनवारी कारेकरताओं ने तुरंत अधिकारियों को बच्चों के तब्यत खराब होने के जानकारी दी बताया जा रहा है कि बच्चों ने आईरन सिरप पेने के बाद अचानक उल्टी करना शुरू कर दिया फिलाल सभी बच्चों का अस्पताल में इलाज चल रहा है होम का रेश्वर में हुए एक हादसे में दो लोगों की डूप कर मौत हो गई कोठी तीर्थ घाट पर स्नान करने गए एक महिला और उसका 15 साल का बेटा पानी ज्यादा होने की वज़े से ढूब गए होम गाट के जवान अभी भी शवों की तलाश में लगे है धमतरी में एक 8 साल की बच्ची ने तलाब में डूब रही 4 साल की मासूम की जिंदगी बचारी हैरत की बात है कि जान बचाने वाली बच्ची नीलम खुद तैड़ना नहीं जानती नीलम के जजबे और होसले की तारी फगाओं का हर शक्स कर रहा है कॉंगर्सांसत कुमारी शेलजा ने राहूल गांधी के जल्द पार्टी अध्यक्ष के पद सम्हालने की बात कही है जैपुड में प्रेस कॉंफरेंस कर कुमारी शेलजा ने ये बयान दिया उन्होंने केंद्र में मोधी और राज्य में वसंदरा सरकार पर भी हमला बोला कॉंफरेंस विशेलजा ने कहा कि मोधी सरकार लोगों को जूटे सपने दिखा रही है जाथा अरक्षन के बाद अब गुजर अरक्षन अंदोलन की दस तक दे रहे है अखिल भार के गुजर अरक्षन समिती के राश्ट्री अध्यक्ष ने गुजर अरक्षन की मांग उठाई है रामवी सिंग विधूडी ने चतानी दी की गुजर अरक्षन के मस्तौदे को जल्दी नौवी अनुसूची में शामिल नहीं किया तो दो अक्टूबर को दिली के रामवीला मैदान पर सरकार का गिराव होगा भूंदी के एनेच बावन पर केशुपुरा टोल प्लाजा पर हत्यार बन सरपंच और उसके समर्थोकों ने हंगामा किया सरपंच और उनके समर्थोकों ने रिसेप्शन, काउंटर, कंप्यूटर, LCD और कुर्सियों से तोड़ खोड़ की हंगामे के दौरान मौके पर पहुंशी पुलिस से भी सरपंच ने बत्तमीजी की सवाई माधोपूर जा रही एक निजी बस के पलटने से 25 यात्री घाल हो गए बताय जा रहे कि बस के रफतार टेज होने से ड्राइवर बस को कंट्रोल नहीं कर पाया जिससे बस पलट गए बस में करीब 50 से 60 यात्री सवार थे जोदपूर का सरकारी अस्पताल देश की अन्यास्पतालों के लिए सीख पेश कर रहा है इस अस्पताल की कोपोशित वाड को प्ले स्पूलों के तर्च पर सजाया गया है वोट की दिवारे, कार्टून क्यारेक्टर्स की तस्वीरों से सजी है और साथी अंग्रेजी के अलफबेट्स लगे है और अंगाबाद पुलिस ने सेना की भरती में फर्जी सर्टिफिकेट जमा करने के मामने में 28 उमीदवारों को गिरफतार किया है इनके खिलाफ जालसाजी समेथ कई धाराओं के तहट केस दर्ज क्या गया है सेना की ये भरती रैली पिछले साल जुलाई में हुई थी उज्जैन की धाज़ा ववंग चेत्र में एक महिला को उसकी ही पती ने सड़क पर पीट-पीट कर माढ़ आणा महिला की गलती महजिये थी कि वो अपने पती को बिना बताए अपनी बेटी से मिलने उसके ससुराल गए थी दरसल लड़की ने करीब आट महीने पहले परिवाल की मरजी के खिलाफ लव मारिश की थी इसी बात को लेकर ये शक्स अपनी बेटी से नाराज था 36 गड़ के दुर की जेल में रेब की सजा काट रहे एक कैदी ने खुदकुशी कर लिए विरेंदर बालमी की नाम का ये कैदी जेल प्रहरी के कक्ष में रस्ती का भंदा बना कर पंखे से लटा गया खुदकुशी की वज़ह का पता नहीं चल पाया है विरेंदर सजा काट कर 6 महीने रिहा होने वाला था यूपी के सिधार्थ नगर में शोहरत गड़ के विधाय की बेटी के घर दिन दहाड़े लाखों की चोरी हो गए शिकायत के मुताबिक बदमाशों नहीं नौकर के हाथ और मूँ बांध कर घंटो घर का कोना कोना चाना और कैश जूइल रिले कर फरार हो गए फिलाल पुलिस नौकर से पूछताच कर रही है फरीद कोट में सिध्पिरे आशिक ने एक महिला को जिन्दा जला दिया अबाजी गर पस्ती में रहने वाली लड़की से बब्बू नाम का शक्स एक तरफा प्यार करता था लड़की के इंकार को वो बरदाश नहीं कर पाया और उसकी जान का दुश्मन बैठा अमित्सर की न्यू गुर्णाम नगर में ज्वेलर जस्विंदर सिंग के घर में चार हत्यार बंद युफकों ने उनकी पत्नी को बंधक बनाया और डेड़ किलो सोने के जेवर सत्तर हजार कैश लेकर भाग मिखले भागे से पहले लुटेरों ने पत्वी पत्नी को एक कमरे में बंध कर दिया करीब 15 से 20 मिनट बाद उनका एक कारेगर यहां पहुँचा और उन्हें कमरे से निकाला टीकमगड के पत्वीपूर कस्वे में जमीन के विवाद में दबंगों ने महिलाओं और पुरुशों को जम कर पीटा बीज बचाफ करने पहुँची महिलाओं के साथ भी मार पीट हुई जिसमें तीन लोगों को चोटे आई है पुलिस ने दोनों पक्षों के खिलाफ मामला दर्ज का जांच शुरू कर दिये जैपूर की मानक चौक पुलिस ने घरों में सेंद लगा कर चोड़ी करने वाले एक अंतरराज्य गैंग का खुला सक्या है गैंग के दो बदमाश भी पुलिस के हथे चड़े हैं दोनों यूपी के बरेली के रहने वाले और जैपूर में मस्दूरी करते हैं रादस्तान के बांस्वाड़ा के तलवाड़ा करदे में चोड एक मकान से दो दो पहिया वाहन चुरा कर फरार हो गए ये पूरा घटना क्रम घर के बाहर लगे सीसी टीवी क्यामरे में रिकॉर्ड हो गया पुलिस सीसी टीवी फुटिश के जरिये चोरों की तलाश में लग गई है इस बार पैरिस में हुए इनो रोबो एक्सपो में पेपर रोबोट सबकी आगकरशन का क्येंदर बना रहा दिखने में किसी बच्चे की तरह लगने वाले इस रोबोट की खास बात ये है कि ये इंसानी निर्देशों को आस्तानी से समझ कर उसे के मताबिक प्रतिक्रिया देता है